खबर ग्वालियर से है, जहां मुखबिर की सूचना पर हजीरा थाना पुलिस ने एक नाबालिग को पकड़ा है। पकड़े गए नाबालिग चोर से पुलिस ने पूछताछ के बाद चोरी की तीन बाइक बरामद की है। पुलिस पकड़े गए चोर से पूछताछ कर पता लगा रही है कि उसके साथी कौन कौन हैं और उसने अभी तक कितनी बाइक चोरी की है। ग्वालियर के हजीरा थाना प्रभारी मनीष धाकड़ ने बताया कि सूचना मिली थी कि चौड़े के हनुमान मंदिर के पास रहने वाला एक नाबालिग वाहन चोरी की वारदातों को अंजाम दे रहा है। सूचना की तस्दीक के लिए पुलिस को सादा वर्दी में नाबालिग के पीछे लगाया तो सूचना की तस्दीक हुई। पुलिस ने उसे पकड़ा और थाने लाकर पूछताछ की तो पता चला कि वह काफी समय से चोरी की वारदातों को अंजाम दे रहा है। पुलिस ने उसकी निशानदेही पर चोरी की तीन बाइक बरामद की हैं। सूचना देने वाले ने पुलिस को जो टिप दी थी उसमें उसका कहना था कि अक्सर नाबालिग पैदल जाता था, वह अब अक्सर अलग अलग बाइक से आता है। पुलिस ने तस्दीक की तब वाहन चोर को पुलिस ने दबोचा। अब पुलिस उससे पूछताछ कर पता लगा रही है कि उसके साथ और कौन कौन इन वाहन की चोरी की वारदातों को अंजाम दे रहे हैं, वह चोरी की बाइक को कहां पर खपाता है, जिससे उनके खिलाफ भी कार्यवाही की जा सके। हजीरा थाने के सी एस पी रवि भदौरिया ने जानकारी देते हुए बताया कि एक नाबालिग को पकड़ा है। पकड़े गए नाबालिग से पूछताछ के बाद चोरी की तीन बाइक मिली है। पूछताछ की जा रही है। पूछताछ के बाद कुछ अन्य बाइक बरामद हो सकती हैं।
थाना हजीरा में मुखबिर की सूचना के आधार पर एक वाहन चोर को गिरफ्तार किया गया है और जिससे पूछताछ पर उसने कुछ वाहन जो चोरी के हैं उनको बरामद करवाया है और उसके साथियों की भी तलाश जारी है। जल्दी ही उनको अभिरक्षा में लेके खुलासा किया जाएगा। बताया इनके साथी की तलाश और है, उनके मिलने से शहर की अन्य वाहन चोरियों की भी खुलने की उम्मीद है।
बैकग्राउंड।
ये इसी तरीके की वाहन चोरी और अन्य नकबजनी के कुछ मामले इनके ऊपर पूर्व से दर्ज हैं।